Guruji member Vivo pro kabaddi में भाई मज़ा आ रहा है भाई, क्या ही विन कर रहे हो आप लोग, अच्छा लग रहा है, जीत रहे हो एकदम से, पैसे दबा के कमा रहे हो, कोई दिक्कत नहीं है यार, ऐसे चलते रहना चाहिए, ठीक है। कुबेरा फैंटेसी पे धमाका हो रहा है, ठीक है। पिछले बारी जो छिहत्तर हज़ार रुपये हम लोगों ने अर्न करे थे, अभी जो है सड़सठ हज़ार रुपये अर्न करे हैं मैंने, हम लोगों ने, सॉरी मैंने, हम लोगों ने यहाँ से कुबेरा फैंटेसी पे, जिसमें से ऑलमोस्ट बत्तीस हज़ार के आसपास इन्वेस्टमेंट था। क्या है ना कि पिछले बार इन्वेस्टमेंट मतलब कम था, विनिंग ज़्यादा हुई थी, बट इस बार इन्वेस्टमेंट ज़्यादा है, ऑलमोस्ट डबल का जो है यहाँ पर प्रॉफिट बनाया है आप लोगों ने, ठीक है। मतलब कि जैसे आपने बीस लगाया होगा तो आपने चालीस उठाया होगा, बीस हज़ार रुपये आपका पोटेंशियल होगा, ठीक। तो जीत रहे हैं कुबेरा फैंटेसी पे, तो क्या है एडवांटेज कुबेरा फैंटेसी पे? तो देखो चार सेक्शन में आप जीत सकते हो। कैसे? पांच प्लेयर के नाम होंगे, एक प्लेयर को उठाने, कॉन्टेस्ट ज्वाइन करने, पैसे विन करने, ये चार स्टेप में ही आप पैसे विन कर सकते हो। कहीं कोई दिक्कत नहीं है, ज़्यादा दिमाग नहीं लगाने, ना ही आपको कैप्टन बनाने, ना ही आपको वाइस कैप्टन बनाने, एटलीस्ट आपको टीम तक नहीं बनाने हैं, सिर्फ एक प्लेयर को उठाने हैं, पैसे जीतने हैं। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, ज्वाइन जरूर करना भाई, बेहतरीन ऐप है, धमाकेदार कमा रहे हैं। देखो at the rate real skill Guruji search करना, चैनल आएगी हमारी, कुबेरा की पोस्ट वगैरह होगी, फेक चैनल पे नहीं जाना है, फेक चैनल बहुत ज़्यादा ओपन हो रहा है तुम्हारा भाई के नाम पे, तो at the rate real skill Guruji डालने हैं। देखना सेम यूज़र नेम देखना। अब कुछ लोग क्या है ना कि अपना नाम चेंज करके यूज़र नेम वगैरह लास्ट में एक लगा दे रहे हैं, दो लगा दे रहे हैं, तो अब देखो नंबर ऑफ सब्सक्राइबर पे मत जाना कि किसके कितने सब्सक्राइबर है, ठीक है। अभी फ़िलहाल हमारे जो है तीन हज़ार के आसपास सब्सक्राइबर है, तो वही चैनल ज्वाइन करना, जिसमें भाई अब कुछ कुछ लोगों का जो है पाँच हज़ार छः हज़ार है स्किल गुरुजी के नाम से, उन्होंने ऑफिशियल नाम से सारी चीज़ें कर रखा है, बट उस पर नहीं जाने हैं। कुबेरा का पोस्ट वगैरह मिल जाएगा आपको, मेरा वॉइस तो आपको पता ही होगा, वॉइस मैसेज मैं छोड़ता हूँ तो आप देख लेना सारी चीज़ें। कोई भी एक रुपये मांगता है आपको नहीं जाना है, ठीक है। देखो तोड़ तोड़ के मैं बताऊंगा defender section, allrounder section, raider section में कौन से खिलाड़ी आपके लिए इंपॉर्टेंट होंगे, तो वीडियो को आपको लास्ट तक देखना है, एक मिनट भी स्किप नहीं करना है भाई। भाई बैठे हो ना, दबा के देखो, दबा के पैसे बनेंगे, ठीक है। पटना पायरेट्स यू मुंबा के बीच में मैच खेला जाना है, सैंतालीस नंबर का ये मैच होने वाला है। अब देखो जो डिफेंडर सेक्शन है ना, तो जो सुनील हैं और यहाँ से साजिन है और नीरज कुमार जो पटना पायरेट्स के लिए हैं। वही बात करें यू मुंबा की तरफ से, तो रिंकू एचसी जो हमेशा से तगड़ा परफॉर्मेंस करते आ रहे हैं, फैजल अंतराचली फॉर्म में आ गए, अच्छा खासा टेकल ले रहे हैं। हरिंदर कुमार एक दो मैच से अपना जो है क्या परफॉर्मेंस दिखा नहीं रहे हैं। ऑलराउंडर सेक्शन में बात करें तो मोहम्मद रेजा है जो कि अच्छा खासा स्किल है इनके पास, और सचिन तनवर है जिनको आपको अपनी टीम में लेना लगभग कंफर्म है, क्योंकि स्टार्टेड टाइम में और एंड ऑफ the moment दबा के रेड करते हैं तो रेड पॉइंट अच्छा खासा लेके आते हैं, अगर टैकल वगैरह नहीं भी देते हैं तो, ठीक है।
आशीष कुमार मोहसिन है यू मुंबा की तरफ से। मोहसिन अच्छा खासा इंप्रेस कर रहे हैं टीम को, इस बात का ध्यान रखिएगा। राइडर सेक्शन में Prashant Kumar Rai, Monu Goyat, Monu Goyat main raider, Prashant Kumar sorry Sachin Tanwar second raider और प्रशांत कुमार राय जो है थर्ड रेडर होने वाले हैं। वही बात करें अजीत कुमार और यहाँ से अभिषेक सिंह होने वाले हैं यू मुंबा की तरफ से। Abhishek Singh main raider, Ajit Kumar second raider, Mohsin third raider. अब एक चीज़ होगा जो पिछले मैच में आपने देखा होगा, जो अजीत को भाई यहाँ से चोट लगी थी, जो कंधा मुड़ गया था जब गए थे कि या बैकबोन में जोर का चोट लगा था, तो मैं भी अगर ये नहीं खेलते हैं ना तो एक नाम देखो मैंने दे रखा है यहाँ पे, यहाँ से नवनीत, जो कि रेडर सेक्शन में आपको दिखेंगे भाई, खतरनाक के खिलाड़ी है, इस बात का ध्यान रखिएगा। अगर खेलते हैं ना तो किसी तरीके से आप अपने टीम में इनको लेके रखना, इस बात का ध्यान रखिएगा। मैं कॉम्बिनेशन बताऊंगा आपको, देखो दो दो तीन के कॉम्बिनेशन आपको बनाने हैं, दो रेडर रखने हैं, दो ऑलराउंडर रखने हैं, तीन आपको डिफेंडर रखने हैं। कैसे सारी चीज़ें करोगे कि क्रेडिट का प्रॉब्लम ना आए आपके साथ, सारी चीज़ें मैं आपको बताऊंगा, क्योंकि क्रेडिट का प्रॉब्लम तो आएंगे आपके साथ, तो दो कॉम्बिनेशन मैं बना के दूंगा आपको, ठीक। देखो पटना का रिसेंट फॉर्म देख लो और मुंबई का रिसेंट फॉर्म देख लो। पटना जीती जीती जीती, टाई हुई और जीती। वही बात करें मुंबई का तो tie win tie tie win, मतलब तीन मैच टाई पे खेल गई है पांच में से मुंबई इंडियंस। वही पटना सॉरी भाई ऐसे यू मुंबा, पटना पायरेट्स का बात करें तो पाँच में से चार मैच जीती है, एक मैच टाई पे खेली। अब देखो रैंक कर रही है दो नंबर पे, अभी जो पॉइंट्स टेबल देखोगे तो दो नंबर पे है पटना पायरेट्स, पहले पे दबंग दिल्ली है। और वही बात करें यू मुंबा को देखोगे ना तो ये भाई पाँच नंबर पे है, तो पाँच नंबर पे है तो भाई फैजल अंतराचली, रिंकू एच सी दबा के टैकल करने वाले हैं, इस बात का ध्यान रखिएगा। तो ग्रैंड लीग वगैरह में फोकस्ड प्लेयर होंगे फैजल अंतराचली और रिंकू एच सी। वही बात करें भाई बहुत ज़्यादा चटर पटर करते हैं, साजिन अच्छा खासा रेडर है, नीरज का भी भाई बोलना कम नहीं होगा क्योंकि नीरज भी अच्छा खासा टैकल करते हैं। मोनू गोयत अगर पकड़े जाते हैं बार बार तो प्रशांत कुमार राय आपके लिए बेहतरीन साबित होंगे, बट अच्छा खेल जाते हैं, जैसा कि बंगाल वॉरियर्स के खिलाफ से खेला था, एंड ऑफ the moment इन्होंने इतना धमाकेदार रेड करा था, मैच पलट के रख दिया था। तो मोनू गोयत भी इंपॉर्टेंट खिलाड़ी होंगे। अभिषेक सिंह खिलाड़ी इंपॉर्टेंट होंगे, अपने टीम में रखने भी हैं आपको और कैप्टन भी बनाने हैं। चलो फिट करते हैं सारी चीज़ें। आपने तो ओवरऑल सारा सारा स्नैपसेट स्नैपशॉट आपने देख ही लिया कि कैसे क्या सब हुआ, सारी चीज़ें मैंने बता दिया तोड़ तोड़ के। अब जब Dream11 पे फिट करोगे सारी चीज़ें तो कैसे क्या सब होगा मैं आपको बताता हूँ। जो पांच प्लेयर के नाम होंगे कुबेरा फैंटेसी पे, टेलीग्राम पे दिखेगा सारी चीज़ें, तो टेलीग्राम ज्वाइन करके रखना लगभग कंपलसरी है आपके लिए। चलो आते हैं, जैसे यहाँ से आगे अभिषेक सिंह इंपॉर्टेंट है, अब देखो, अगर आप मोनू गोयत को रखते हो अपने टीम में, ठीक है, मोनू गोयत को आप अपने टीम में रखते हो तो आपके साथ क्या सब प्रॉब्लम आएगी, क्योंकि आपको मोहसिन को रखने हैं, कोई डाउट नहीं, कोई डाउट नहीं होनी चाहिए, और यहाँ से सचिन तनवर को रखने हैं, दो इम्पोर्टेंट है। जैसे एक चीज़ कर सकते हो, अगर मोहम्मद रेजा के साथ जाओगे तो मोहम्मद रेजा सिर्फ टेकल पॉइंट देने वाले हैं आपको, ठीक है, कॉर्नर पे खेल रहे हैं, ठीक। बट यही बात करेगा सचिन तनवर के साथ जाते हो तो रेड पॉइंट ले आने वाले, क्योंकि स्टार्टेड टाइम और एंड ऑफ the time अच्छा खासा रेड करते हैं, तो मुझे लगता है कि मैक्सिमम पॉइंट सचिन तनवर लेके आने वाले हैं, तो सचिन तनवर आपके लिए इंपॉर्टेंट होगा। डिफेंडर सेक्शन में जब आओगे आप उसके बाद तो आपके लिए कौन से कौन से खिलाड़ी होंगे, इस बात का ध्यान रखिएगा। देखो, ले सकते हो आप रिंकू एचसी को, जो कि इम्पोर्टेंट है। चलो यहाँ से रिंकू एचसी को उठाते हैं अपनी टीम में, रिंकू एचसी को उठा लिए, उठाने पड़ेंगे। उसके बाद जब आओगे तो नीचे के खिलाड़ी जो हैं नीरज को उठाने पड़ेंगे। अब चलो भाई नीरज को उठा लेते हैं, कहीं कोई दिक्कत नहीं। उठा लिए जब नीरज का तो यहीं से क्रेडिट प्रॉब्लम आएंगे। अब एक सुनील है पटना की तरफ से और एक सुनील जो सब्स्टिट्यूट हो सकते हैं या प्लेइंग इलेवन में भी मे भी जगह मिल जाए हरिंदर कुमार के जगह पे, वो और एक सुनील है जो कि यू मुंबा की तरफ से खेलेंगे, ठीक है, सीधा वाली नाम है, ठीक है। तो उस सुनील को अगर आप ले लेते हो अपने टीम में तो ये तो सब्स्टिट्यूट में भी ये खिलाड़ी सुनील जो है सब्स्टिट्यूट हो जाए या मे भी जो है यहाँ से प्लेइंग सेवन में जो है इनको जगह मिल जाए, रेयर चांसेस है, बट सब्स्टिट्यूट होते हैं तो ये सारी चीज़ें करना। कैप्टन आप जो है बना देना अभिषेक सिंह को, वाइस कैप्टन यहाँ से भाई आप तनवर को बना देना, ठीक है, कॉम्बिनेशन बेस्ट है। अब एक काम कर सकते हो, सब्स्टिट्यूट खिलाड़ी के साथ आपको नहीं जाने हैं तो मोनू गैत को रिमूव करने अपने टीम में, ठीक है, दोनों कॉम्बिनेशन ट्राई कर लेना। प्रशांत कुमार राय को अपने टीम में रखने हैं, उधर से अब आप फ्री हो, रिंकू को भी रख सकते हो आप, नीरज को भी रख सकते हो आप, और इधर से आप साजिन को भी रख सकते हो, हरेंद्र कुमार को भी रख सकते हो, समझ रहे हो। मतलब साजिन जैसे चटर पटर खेल रहे हैं अच्छा खासा, हमेशा से कोशिश करते हैं, तो कबड्डी में कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। तो यहाँ से चलो साजिन को पिक कर लेते हैं, ठीक है। साजिन भाई बेहतरीन खिलाड़ी है, अच्छा खासा चटर पटर करते हैं। चटर पटर करने का मतलब कि मैं थोड़ा कि इंटरेस्ट लेकर बता रहा हूँ ताकि आपका माइंड सेट क्लियर हो जाए कि जब भी कोई आएगा रेड करने तो कोई यहाँ से पावर लगाए या ना लगाए, साजिन यहाँ से जाते हैं कोशिश करने के लिए, मतलब टैकल करने का कोशिश करते हैं। उस कंडीशन में फेल टैकल के साथ साथ अगर फेल होता है टैकल तो कितने माइनस होंगे आपके, एक पॉइंट, बट वही पास जाता है टैकल तो कितने पॉइंट्स मिलेंगे, बीस पॉइंट्स। तो समझ रहे हो, तो सो डेट एडवांटेज देके जाते हैं और हाई क्रेडिट पे खेल रहे हैं और अच्छा खासा पॉइंट्स जो कलेक्ट करा है साजिन, यही एक रीजन है। तो समझ गए, मैंने तोड़ तोड़ के सारी चीज़ें बताई।
इस कंडीशन में भी कैप्टन आपके अभिषेक सिंह होने चाहिए, वाइस कैप्टन यहाँ से सचिन तनवर होने चाहिए, इस बात का ध्यान रखें। आप मोहसिन के साथ भी जा सकते हो, मोहसिन को भी बीजी बना सकते हो, बट मोहसिन से अच्छे थोड़े रहेंगे सचिन तनवर, इस बात का ध्यान रखिएगा। हालांकि यू मुंबा का पूरा कोशिश रहेगा, पूरा कोशिश करेगी जीतने का, बट पटना पायरेट्स पीछे नहीं हटने वाली। तगड़े डिफेंडर है, मोनू गोयत का साथ रहा तो टीम इजीली विन कर सकती है, ठीक है। क्योंकि अगर मोनू गोयत आ गए फॉर्म में, प्रशांत कुमार आ गए फॉर्म में, तो पानी पिला के रख देंगे। जितने भी बड़े बड़े फैजल, हरेंद्र कुमार, रिंकू एससी है, पानी पिला के रख देंगे। वैसे तो कांड कर ही रही है, जैसे यहाँ से मोहम्मद रेजा हो गए, अच्छे खासे स्किल है, स्किल का भी गेम है यहाँ से कबड्डी, तो अच्छे खासे स्किल है। नीरज कुमार अच्छे खासे टैकल करते हैं, साजिन अच्छा चटर पटर करके खेल रहे हैं, ठीक है। तो ये बेस्ट कॉम्बिनेशन की टीम है। यहाँ तक वीडियो देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो में कुछ भी अच्छा लगा होगा तो एक प्यारा सा कमेंट कर सकते हो, चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, बेल आइकन प्रेस कर सकते हो। Bye, best of luck, take care, खेलते रहिए, सीखते रहिए, जीतते रहिए।